तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सब्ज़ी बनाने का बिल्कुल ऐसा अनोखा तरीका लेकर आए हैं जिसे आपने आज से पहले कभी नहीं देखा। ये रेसिपी बहुत आसानी से कम मसाले और कम समय में बनती है। घर में जब भी सब्ज़ी ना हो तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है आधा कप बेसन और इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर, इसे कलर बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच डालेंगे दही, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा पानी डालकर हमें इसे मिक्स करना है। लेकिन ध्यान रहे कि इसे आपको ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है। तो थोड़ा पानी डालकर देखिए यहाँ पर आपको बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी रखनी है, थोड़ी थिक रखनी है और फिर इसे एक पाइपिंग बैग में आपको डाल लेना है। आप इसकी जगह नॉर्मल प्लास्टिक के बैग में भी डाल सकते हैं जो हर घर में होता है। अब यहाँ पर जो बेसन का बैटर बनाया है उसे हमने पाइपिंग बैग में डालकर अच्छे से पैक कर लिया है और अब हम इसे एक साइड रखेंगे और बनाएंगे फटाफट इसकी ग्रेवी। तो सबसे पहले लेंगे हम तेल। तो मैंने दो टेबलस्पून ऑयल लिया है। इसमें डालेंगे हम जीरा और साथ ही प्याज। तो आज की रेसिपी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही कम सामग्री से बनती है और नॉर्मल और सिंपल मसालों के साथ बनेगी। तो प्याज को हमें ब्राउन होने तक पका लेना है। जैसे ही प्याज ब्राउन होगी हमें इसमें सूखे मसाले डालने हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है लाल मिर्च पाउडर, साथ ही डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। मसाले आपकी इच्छा अनुसार आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं। और अब इसे अच्छे से मिक्स करना है। पहले हमें सारे मसाले ऑयल के साथ भूनना है, उसके बाद हम डालेंगे इसमें दही। इसे मसाले बहुत अच्छे से पक जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग वन थर्ड कप दही डाला है और इसी के साथ पानी भी डालेंगे ताकि दही और मसाले अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर आप देखिए जैसे जैसे हम इसे पका रहे हैं ना, मिक्स कर रहे हैं, तो सारे मसाले पककर फूल जाएंगे और इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। तो अब इसमें डालेंगे हम ग्रेट किया हुआ पनीर। ये ऑप्शनल है, मेरे पास था तो मैंने डाला है। साथ ही डालेंगे garam masala और इसे मिक्स करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम बंद कर देना है। जी हाँ, अब हम दूसरी तैयारी करेंगे जो आपने आज से पहले कभी नहीं देखी और ये बनाने में बहुत अच्छी लगती है। थोड़ा आपको ऑड लगेगा कि आप आज मैं ये क्या कर रही हूँ, लेकिन रियली दोस्तों सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी थी। तो यहाँ पर हमने टमाटर के पतले पतले स्लाइसेस कर लिए हैं और सारे पैन में हमने ये स्लाइसेस अच्छे से अरेंज कर लिए हैं। अब हमने जो बेसन का बैटर बनाया था ना, उससे आपको इसमें सेव डालनी है। मैंने पिछले वीडियो में आपको स्टीम करके सेव की सब्ज़ी बनाना दिखाया था जो आप सबको बहुत पसंद आई थी, लेकिन आप डायरेक्टली ग्रेवी में भी इस तरीके से डालकर इसे स्टीम कर सकते हैं।
अब यहाँ पर मैंने एक छन्नी ले ली है, इसके ऊपर आपको बटर पेपर या फिर आपको ओडी यूनी रैप का भी पेपर आप रख सकते हैं। वो पेपर रख के आपको इसे बस राउंड राउंड फिर से हमने ये सेव डाल दी है। इसे दो से तीन बैच में आपकी सेव बन जाएगी। एक ही बार में आपका दोनों काम हो जाएगा। और इसे पकने के लिए आपको सिर्फ दो मिनट लगते हैं। दो मिनट में देखिए ये जो हमारी ऊपर वाली सेव है जो हमने नेक्स्ट बैच में डाली थी वो पक चुकी है। और ये बहुत हेल्दी रेसिपी है। अगर आपको सेव टमाटर की सब्ज़ी ऐसे बनाना है, अगर घर में सेव नहीं है, अगर आप फ्राइड रेसिपीज़ नहीं पसंद करते हैं तो ये रेसिपी बहुत अच्छी है। नीचे वाली सेव भी अच्छे से पक चुकी है। अब सारी सेव आपको इसी ग्रेवी में डाल देना है और इसी के साथ पानी डालना है। तो यहाँ पर आपको सूखी सब्ज़ी खाना है या फिर ग्रेवी वाली आप देख सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक और हरा धनिया डालकर इसे मिक्स करना है। और बस अब हमें जो हमने सेव डाली है ना उसके पीसेस करने हैं, उसे कट करना है। तो ये रेसिपी बहुत अच्छी है, बहुत आसानी से घर पर बन जाती है, लेकिन टेस्ट में बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसे हमें अब ज़्यादा नहीं पकाना है। दोस्तों सब्ज़ी में ना जो आधा कट पका हुआ टमाटर बहुत अच्छा लगता है। मैंने कई सारी सब्जियों में डाला है, आपने पिछले वीडियो में भी देखा होगा। तो आज भी हम टमाटर को पूरा नहीं पकाएंगे, बस इसे हम ऐसे ही सर्व करेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही पकाना है। अगर आपको ग्रेवी डालना हो तो आप डाल सकते हैं, मतलब ग्रेवी और पतली रखना हो तो, बट मैंने यहाँ पर इसकी सूखी सब्ज़ी बनाई है। और पाँच से छः मिनट के बाद आपको इसे एक बोल में या फिर प्लेट में निकाल लेना है। गर्मा गर्म रोटी चपाती के साथ इसे सर्व करना है, बहुत अच्छी लगती है। रेसिपी कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज मैंने आपके लिए कुछ नई और हटके रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।